मैं ममता जैन द्वारका से गुरुदेव के चरणों में नमोस्तु नमोस्तु नमोस्तु। गुरुदेव, आज मेरा ये प्रश्न है कि हम अपने अशुभ कर्मों को शुभ कर्म में कैसे पलट सकते हैं?
अशुभ कर्मों को भी शुभ कर्म में बदला जा सकता है। जिस समय अशुभ कर्म उदय में चल रहे हैं उस समय तुम धर्म ध्यान अधिक से अधिक करना प्रारंभ करो, और जैसे ही तुम धर्म ध्यान करना प्रारंभ करोगे तुम्हारे अशुभ कर्म भी संक्रमण में बदल करके शुभ कर्म में बदल जाएंगे। पाप भी पुण्य में परिवर्तित हो जाता है। सत्ता में रखा हुआ कर्म जो अभी उदय काल में नहीं आया है, वो कर्म भी जो है पाप वाला, वो पुण्य में परिवर्तित हो जाता है अशुभ कर्मों के उदय के काल में भी। अभी अशुभ चल रहा है, मेरे लिए बहुत प्रतिकूलताएं खड़ी हो रही हैं, मैं बहुत परेशान हो रहा हूँ, ये चारों तरफ से मेरे लिए लोग घेरे हुए हैं, कर्म घेरे हुए हैं, लेकिन उसमें भी अपनी क्षमता नहीं जाने देना और देव शास्त्र गुरु से जुड़े रहना, धर्म ध्यान करते रहना, जाप आराधना करते रहना, ये सब, ये सब आप करते समय ये करेंगे तो आपका अशुभ कर्म के समय भी शुभ कर्म का उदय आना प्रारंभ हो जाएगा। क्योंकि आपने शुभ को बांधा है, क्योंकि आपने शुभ काम करना प्रारंभ कर दिए हैं। तो ये है उपाय अशुभ कर्मों को शुभ कर्म में बदलने का, इसे आपको अवश्य करना चाहिए।
नमोस्तु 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 गुरुवर। मैं शरद जैन देहरादून से। महाराज जी, मेरी एक शंका है, जैसे हम जैनों में छान के पानी पीने का है, तो आज की डेट में अगर हम देखें मॉडर्न उसमें कि आरओ लग रहा है, फिल्टर्स लग रहे हैं, तो क्या वो जो पानी है वो हमारी छने हुए पानी की श्रेणी में आता है कि नहीं?
jain dharm में जल को छानना एक वैज्ञानिक तरीके से बताया है। जल को छानने का मतलब यहाँ पर जीवों को बचाना है, जीव बचें, उनको जीवन मिले, ये उद्देश्य है। लेकिन आरओ और फिल्टर का जो पानी है वहाँ पर जीव बचाने का कोई उद्देश्य नहीं है। यहाँ पर पानी छान करके उसके मिलरन, मिनरल्स जो जल में मिनरल्स पाए जाते हैं उसको नष्ट करने का नहीं है।
उसमें जो बहुत जीव होते हैं वो जीव जो है बचे, दो इंद्रिय आदि जीव, त्रस जीव उसमें जल में जन्म लेते हैं, उनको छान करके वहीं जल में पहुंचा देना जहां उनका जीवन बचे, जिसे जल गाहन कहते हैं। नदी का पानी, कूप का पानी, झरने का पानी ये इसलिए लिया जाता है क्योंकि श्रावक उसकी बिलछानी जो है वो अच्छी तरह से कर सके। लेकिन जल की बिलछानी नहीं पहुंचाई, मात्र पानी छानने का उद्देश्य रहा और कुएं आदि का पानी पीने का उद्देश्य रहा बस, और बिलछानी नहीं पहुंचाई, तो छानो न छानो फिर बराबर है। फिर उस पानी का क्या? लोग पानी भर के ले आते हैं और दो पाँच दिन तक, दस दिन तक पानी जो है उसको चलाते रहते हैं, उसी बिलछानी डालते रहते हैं और अंत में जो है पानी की बिलछानी यहाँ वहाँ फेंक देते हैं। तो उद्देश्य कुएं का पानी का तो हुआ, लेकिन जो जीवों की हिंसा ना हो ये उद्देश्य था वो पूरा नहीं हुआ, जो कि गलत है। आरओ और जो फिल्टर का जो पानी है उसमें जीव हिंसा तो हो ही रही है, क्योंकि आरओ फिल्टर में जब वो छनने जाएगा उसमें तो वो जीव उसी में ही चिपक करके मर जाएंगे। और सबसे बड़ी बात है, आरओ फिल्टर के पानी में जो हमें मिनरल्स मिलना चाहिए वो नहीं मिलेंगे, तो शरीर में जो है बीमारी पैदा होगी। ऐसे कितने व्यक्ति हैं जो आरओ फिल्टर के पानी पी पी करके अपने शरीर को जो है ख़राब कर लिया है, शरीर जो है वो बेकार हो गया है। इसलिए जैन उद्देश्य में छन्ने से छना हुआ जल और उसको फिर प्रासुक करो, उसको गर्म करो, उसको गर्म करके उसको प्रासुक करो। तो प्रासुक करने से उसमें किसी प्रकार के और जम्स नहीं पड़ेंगे, अब उसमें कोई और जीव नहीं पड़ेंगे। उसकी एक मर्यादा है, एक समय है, और उस समय तक उसे आप ग्रहण करेंगे तो वो आपके लिए लाभदायक है। एक तो अहिंसा का पालन, संयम का पालन, और दूसरा जो है लाभदायक। क्या लाभदायक? आपके शरीर में फुल ऑक्सीजन, फुल मिनरल्स जो जल में है वो आपको मिलेंगे, तो आपकी बॉडी में जो है ब्लड सर्कुलेशन जो है वो सही चलेगा, कोई ब्लॉकेज नहीं आएंगे और शरीर जो है स्वस्थ रहेगा। जब शरीर स्वस्थ रहेगा तो धर्म ध्यान भी हमारा अच्छा चलेगा। डॉक्टर भी यही कहते हैं आजकल कि औरो फिल्टर आदि का पानी मत पियो, तुम जो है बॉयल करके पानी पियो, छान करके गर्म पानी पियो। ये साइंस भी कहता है, ये डॉक्टर्स भी कहते हैं, क्योंकि उन्हें बात समझ में आ गई महावीर स्वामी की कि जो पानी छान के पिएगा और गर्म करके पिएगा वो व्यक्ति स्वस्थ रहेगा। तो हमें स्वस्थ रहने के लिए जो है इस प्रकार से यह जल का उपयोग करना चाहिए, ना कि आरओ और फिल्टर का उपयोग करना चाहिए।
कार्यक्रम आगमधारा के पुण्यार्जक थे श्री दिगंबर jain mandir, लोधी कॉलोनी, दिल्ली।